नमस्कार, मैं हूं नीलेश विश्वकर्मा, आप देख रहे हैं UPnewsclick.com। हमारी एक मुहिम है किस्सा गांव के विकास का, तो उसी मुहिम के तहत आज हम खड़े हैं Ayodhya जिले के ब्लॉक बीकापुर के ग्राम सभा साल्हेपुर में, जो कि इस ग्राम सभा के यहाँ पे लोग काफ़ी महिलाएं हैं और जेंट्स लोग भी हैं, चाचा हैं। हम इनसे बात करेंगे इस गांव में विकास के बारे में कि अब तक चार साल में प्रधान द्वारा इस गांव में क्या विकास कार्य किया गया है। तो आइए सीधे हम इनसे बात करते हैं। सबसे पहले चाचा जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार बेटा, मोहम्मद कलीम।
अच्छा, ये बतावा कि आपके गांव में कुछ प्रधान द्वारा यहाँ का विकास चार साल में कुछ विकास किए हैं?
बहुत भा भैया, बहुत विकास हुआ।
जैसे क्या विकास हुआ कुछ बताएंगे?
अरे विकास का लैट्रिन वगैरह सब दुनिया भर के बनी, बहुत ज़्यादा सबकी पेंशनें बनी, हर चीज़ें बनी।
अच्छा, शौचालय बना?
शौचालय बहुत बना।
कितना दिन पहले बना शौचालय?
अरे शौचालय बहुत दिन हो गया, अरे साल भर तो, तो ज़्यादा हो गया।
नहीं, दब्बो लगभग कितना दिन? एक साल हो गया।
हाँ
अच्छा, ये शौचालय का पैसा खाता में आया होगा आपके या प्रधान जी बनवा के दिए हैं?
हाँ, खाता में आया है, नहीं खाता में आया है प्रधान द्वारा बारह हज़ार।
अच्छा, कितना पैसा आया था? बारह हज़ार।
हाँ, पूरा पैसा मिला है।
पूरा पैसा मिल गया बारह हज़ार? अच्छा, उसमें से प्रधान जी कितना मांगे आपसे?
प्रधान जी कुछ नहीं मांगे ना।
को, कोई पैसा नहीं लिए। अच्छा, गांव की आ, साफ सफाई की व्यवस्था के लिए सफाई कर्मी।
हाँ, सफाई कर्मी के बारे में तो मुझे ना, मैं तो यहाँ रहता नहीं हूँ ज़्यादातर।
चलिए ठीक है, आपका क्या नाम भाई साहब?
मेरा नाम मुन्ना लाल प्रजापति है।
आ, अच्छा ठीक, आप बताइए कि गांव में कुछ नाली वाली बनवाए हैं प्रधान जी या पहले से जो थी आज के पाँच साल पहले वही चल रही है कि मतलब?
हाँ, सफाई कर्मी आते हैं।
नहीं, नालिक तो उतना जानकारी नहीं है हमको, क्योंकि बराबर हम रहते नहीं गाँव में।
अच्छा, आप यहाँ नहीं रहते हैं।
जी सर।
आ, क्या काम करते हैं भाई साहब आप?
मैं होटल करता हूँ।
आप यहीं पे?
नहीं, मुन्नी प्यूरी चौराहे पर है।
अच्छा, आप जो है वहीं। अच्छा, गांव में आपको खेत है? आपको खेत खेत है तो दिक्कत तो होती होगी।
हाँ, खेत है ना हमारा।
क्या सबसे बड़ी परेशानी खेत में क्या है इस समय?
इस समय केवल सबसे ज़्यादा परेशानी पशुओं वाला है ज़्यादातर।
अच्छा, ये छुट्टा जानवर का, तो
हाँ,
हाँ, छुट्टा
छुट्टा जानवर के लिए आप लोग क्या करते हैं, जैसे उसे बचाने के लिए या
जानवर की तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है,
बचाने के लिए खूंटा तार ये सब व्यवस्था।
यही सब करते हैं?
हाँ जी।
और फिर भी जो है यहाँ पे दिक्कत आए दिन बढ़ती जा रही है जानवर
बढ़ती
बढ़ती जा रही है।
से।
रात भर सोए नहीं है आज, हमसे
हाँ।
सोए नहीं है।
दीजिए।
आ, छोड़ पकड़ छोड़ गए।
हाँ, रात रात भर सोए नहीं है, सारी रात।
हाँ, अच्छा, आ, जानवर को उसको देखते हैं।
हाँ, और दस दस बारह बारह के झुंड आते हैं।
अच्छा, इतनी ज़्यादा परेशानी होती है।
हाँ, इतनी ज़्यादा परेशानी है,
अच्छा, क्यों चाची जी यहाँ पे गौशाला नहीं है का जहाँ है?
नहीं नहीं अभी अभी नहीं बनी हुई नहीं।
अभी नहीं बना है। अच्छा, क्या नाम है आपका?
खलीकुन्निसा।
आ, क्या आपको अभी तक कुछ लाभ हुआ है सरकार द्वारा प्रधान द्वारा?
नहीं लाभ तो बहुत हुआ।
क्या लाभ हुआ है जैसे?
अरे सब चीज़ लेटरिन बन गई सब शौचालय बन गया।
हम्म, शौचालय बन गया। राशन कार्ड है आपका?
हाँ राशन कार्ड मिल गया।
राशन मिलता है?
हाँ मिलता है।
राशन कितना यूनिट का किलो मिलता है आपको? राशन
मिलता है मेरे सबको पाँच किलो एक आदमी को।
पाँच किलो राशन मिलता है एक आदमी को। आ, कितना टोटल कितना मिलता है?
जी। पैंतीस किलो।
पैंतीस किलो, सात यूनिट है।
जी हाँ जी।
पैंतीस किलो में कोटेदार कटौती कितना करता है, आप लोगों को कुछ पता है?
कुछ भी नहीं करते भाई। अभी हमें सब तौलान तो कभी नहीं किया।
कुछ नहीं करता। अच्छा, वहीं से जो जो सामने तोल देते हैं।
हाँ।
सामने तौल के देते हैं।
हाँ सब।
अच्छा, उनका कांटा इलेक्ट्रिक कांटा है कि वही तराजू बाट वाला?
नहीं नहीं इलेक्ट्रिक वाला है।
इलेक्ट्रिक
अच्छा, वही है। अच्छा, आपका क्या नाम है?
पूछिए ना, मेरा नाम नीलम साहू है।
अच्छा, आप ज़रा बताइए कि जिस तरीके से पहले जो यहाँ पे असुविधाएं होती थी शौचालय को लेकर के, बाहर जाती थी बहू बेटियां, कहने का मतलब ये, अब प्रधान द्वारा यहाँ पे इस गांव में शौचालय का कुछ नया निर्माण हुआ है?
हमें प्रधान के जरिए कोई दिक्कत नहीं।
बहुत कुछ हुआ है पहले से।
अच्छा, अच्छा, अगर हुआ है निर्माण तो पहले से कितना बेटर महसूस, मतलब कितना अच्छा लग रहा है कि मतलब बहुत अच्छा लग रहा है।
हर चीज़ के लिए आराम है। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। हर चीज़ की सुविधा राशन मिलने लगा शौचालय की सुविधा हो गई।
ये सरकार द्वारा जो हम्म
मतलब हर काम जो आता है यहाँ पे दिया जाता है हर चीज़ की सुविधा दी।
हाँ हाँ सबसे अच्छा, एक चीज़ हमें शिकायत मिली है कि यहाँ इस गांव में सफाई कर्मी नहीं आते हैं।
सफाई करनी हाँ सफाई करनी नहीं है।
नहीं आते हैं। अच्छा, कोई नालियाँ नहीं बनी यहाँ पे?
नालियाँ नहीं बनी है नालियों के लिए ज़्यादा दिक्कत है।
यहाँ पे अभी दिक्कत है नालियों के लिए।
हाँ नालियों के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत है।
पानी की निकासी आए दिन बढ़ती ही जा रही है। सबसे बड़ी समस्या बरसात में होती है जब पानी एकत्रित होता है।
बढ़ती ही जा रही है हाँ। सबसे ज़्यादा दिक्कत नाली वाली है इस गाँव में।
हाँ, सबसे ज़्यादा दिक्कत नाली की समस्या है।
हाँ।
उधर बनी हुई है।
तो प्रधान जी यहाँ पे अभी नाली नहीं बनवाए हैं,
हाँ उधर बनी है इस साइड में नहीं बनी।
उधर उस तरफ़ बनी है।
इस साइड में नहीं बनी है, उधर बनी है।
हाँ इस साइड में।
इस गांव में जब हम आगे प्रवेश किए तो यहाँ पे और भी लोग यहाँ पे हमें एकत्रित मिले। आइए इनसे भी जानते हैं इनके गांव के विकास के बारे में, इन्हीं से पूछते हैं क्या विकास कार्य प्रधान द्वारा चार साल के कार्यकाल में किए हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बताइए चाचा जी।
देवी दीन।
आपको क्या लगता है कि प्रधान जी चार साल में कुछ यहाँ पे विकास कुछ कार्य किए हैं?
ये तो बहुत करता है।
नाली खड़ंजा नहीं, नाली खड़ंजा कुछ बनवाए हैं?
हाँ सब नहीं बनवाओ तो है कि का उनका कमी ना है उनके।
कोनो कमी ना है? का बनवाए हैं? नाली बनवाए हैं खड़ंजा?
हाँ सब बनवाते हैं वह।
हाँ, कहीं कुछ बनवाए हैं आप बता दिखा सकते हैं हमको?
हाँ। हाँ का सड़क वड़क सब बनी बा खड़ंजा वड़ंजा सब वही बनवाए हैं।
वही बनवाए हैं।
हाँ।
राशन कार्ड है आपका?
हाँ हाँ।
शौचालय मिला आपको?
हाँ सब मिला बाटे राशन सरकार से सब गाँव है राशन।
शौचालय मिला आपको?
शौचालय मारे समझत ना आएगा हाँ तो कभी नहीं बनवा पाए है।
क्यों नहीं बनवाए आप? पैसा मिला?
नहीं मिला नहीं पैसा नहीं मिला है।
आप कहते हैं सारा विकास करते हैं, कैसे मान ले विकास करते हैं?
बनवबे ना कि हम बनवबे ना कि आप आप
नहीं तो बनवाए कैसे जब खाते में पैसे आना चाहिए पहली चीज़ तो। आपके आप नहीं बनवाए, पैसा मिल रहा था आपको, तो कमी आपकी है, क्यों नहीं बनवाया आप?
नहीं। हाँ पैसा मिल रहा था। हमारे पास जगह नहीं रही इसलिए नहीं बनवाया।
चलिए ठीक है। दादी जी आप बताइए।
नहीं भैया हमरे बनी बा राशन कारड बना बा और शौचालय बनवाए बाटे हर एक चीज़ सब व्यवस्था बा हाँ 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 झूठ हमें ना बोले बा।
हाँ अच्छा, ये प्रधान जी व्यवस्था किए हैं। अच्छा अच्छा, अ, राशन कार्ड है। अच्छा चाची बता रहे हैं कि यहाँ पे नाली का निर्माण अभी बहुत दिक्कत है, पानी की निकासी नहीं हो पाती है।
ठीक है भैया ठीक है।
नहीं आप बताइए कि पानी की निकासी नाली ना होने के कारण यहाँ पे दिक्कत होती है,
नहीं नाली तो नहीं
हम्म हम्म।
क्यों भाई साहब? आप चाचा नाली नहीं है, अभी तो आप कह रहे थे नाली बहुत विकास करवा दिए हैं, हैं?
नाली नहीं है नाली नहीं है। अरे अब नाली खेत में पानी जाता है गड्ढा इधर है।
तो जो सच्चाई बात हो वो बताइए, छिपा कर
अब नाली क्यों जाए नहीं देत।
हाँ हाँ नहीं भैया।
मत रखिए। अभी हमने वो आगे कुछ लोगों से हमने बात किया, उन्होंने कहा यहाँ नाली की समस्या सबसे ज़्यादा है, जो कि पानी की निकासी नहीं हो पाती है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
आए दिन कहीं सड़क पे पानी जा रहा है, कहीं किधर जा रहा है, दिक्कत होती है।
हाँ हाँ भैया।
आपको क्या लगता है दिक्कत अगर हो रही है तो प्रधान को बनवाना चाहिए कि नहीं बनवाना?
अरे बनवाए देंगे भाई रसे रसे पर, प्रधान बनवाए जब सकतो बनवते आए तो रसे रसे बनवइहे भाई आराम से।
अच्छा, आराम से हैं, धीरे धीरे। अच्छा, चार साल बीत गया, एक साल का कार्यकाल बच्चा, क्या लगता है आपको कि बनवा देंगे एक साल में?
अरे बनवाए देंगे भाई।
क्यों भाई साहब, क्या नाम है आपका?
दीपक कुमार गुप्ता।
क्या लगता है आपको कि अभी तक चार साल बीत गए, नहीं नाली बनी, एक साल का जो कार्यकाल है बन जाएगा नाली, उम्मीद है आपको?
और
हाँ बन जाएगा
हैं?
रुपये पैसा तो बनवाई है काहे ना ज़मीनिया
बन जाएगा।
अभी तक भाई साहब कह लिया जाए कि क्या विकास हुआ है, अगर कह लिया जाए कि जैसे।
पावे रुपये पावे।
हाँ मिला है बहुत विकास हुआ है लैट्रिन बना शौचालय बना राशन कार्ड ये सब बहुत काम किया प्रधान।
अच्छा सफाई कर्मी नहीं आते हैं, हमने सुना है यहाँ के लोग कहते हैं, हैं?
हाँ सफ़ाई करने वाले बहुत कम आते हैं।
सफाई कर्मी दिक्कत है ना?
हाँ।
सफाई कर्मी को जानते हैं आप लोग? कभी देखे हैं उनको?
हाँ आते हैं।
आवत है बहुत कम आवत है।
आवत हैं नल पल को साफ़ करते हैं।
आते हैं आते हैं।
आते हैं।
अच्छा यहाँ पे खुली बैठक होती है, अधिकारी आते हैं ब्लॉक स्तर से, आप लोग उस बैठक में जाते हैं?
हाँ जाते हैं।
हम्म? चाचा
बिल्कुल हाँ जावा जात है। जब सोचना प्रधान बतावत है।
सूचना कैसे मिलती है, कौन बताता है? प्रधान बताते हैं। दादी आप जाती हैं?
हाँ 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 जाइत भैया।
हाँ मम्मी जाती हैं।
आप भाई सब जाते हैं?
हाँ जाते हैं।
आप लोग अपनी समस्या वहाँ बताते हैं?
हाँ बिल्कुल बताते हैं जौन होते हैं
हाँ हाँ बताते।
चलिए ठीक है, तो ये थे हम ग्राम सभा साल्हेपुर में, जो कि यहाँ के लोगों से हमने बात किया और जाना इस गांव के समस्या के बारे में, क्या विकास कार्य किए गए हैं।
करत हैं बात नहीं नहीं घर के आदमी हुए सब ये सब।
आइए सीधे अब ले चलते हैं हम आपको साल्हेपुर ग्राम सभा प्रधान जी के पास और जानते हैं उनके चार साल के कार्यकाल के बारे में। मौजूद हैं इस समय हम ग्राम सभा साल्हेपुर में, जो कि यहाँ की अभी लोगों से हमने बात किया यहाँ के विकास कार्य के बारे में, प्रधान द्वारा चार साल के कार्यकाल में क्या विकास कार्य ग्राम सभा में किए गए हैं। तो सारी जानकारी लेने के बाद हम आ गए हैं सीधे ग्राम प्रधान जी के निवास पर और हमारे साथ मौजूद हैं ग्राम प्रधान पति और प्रतिनिधि के तौर पर भाई साहब, हम इन्हीं से बात करेंगे इनके चार साल के कार्यकाल के बारे में। कार्यभार यही देखते हैं, आइए जानते हैं विकास के कितने आयाम खड़े किए गए हैं, इन्हीं से जानते हैं। भाई साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। क्या नाम है आपका?
राजेश कुमार।
अगर हम बात करें आपके चार साल के कार्यकाल के बारे में, तो क्या विकास कार्य आप किए हैं? सबसे पहले आपकी प्राथमिकता क्या थी अपने ग्राम सभा में विकास के कार्य करने के लिए?
पहली प्राथमिकता थी हमारे जैसे स्कूल में खड़ंजा नहीं था, स्कूल में खड़ंजा लगा हमारे।
हम्म।
हमारे ग्राम पुरवा में एक जगह नाली नहीं थी, बहुत दिक्कत कई सालों से।
हम्म।
हमारी वहाँ जो है हम उसको संकल्प लिया था, उसको हमने बनवाया जो है एक सौ साठ मीटर।
अच्छा। हम्म।
और उसके बाद हमारे जहाँ जहाँ खड़ंजा नहीं लगा था खड़ंजा लगा।
अच्छा, खड़ंजा की आप बात कर रहे हैं, कितनी दूरी का कहाँ कहाँ आप खड़ंजे की जो निर्माण कराए हैं या इंटरलॉकिंग का कार्य कह लिया जाए, कितनी दूरी का और कहाँ करवाए हैं?
जी जी। जैसे हमने करवाए सौ सौ मीटर का कार मिलता है, जैसे सौ मीटर का तो तो <clears throat> एक जगह तीन सौ मीटर लगा है और एक जगह जो है स्कूल पर जो है एक सौ बीस या चौबीस मीटर वहाँ लगा है।
हम्म। अच्छा।
और
हैं प्रधान जी, आपके इस चार साल के कार्यकाल में कितने पात्र ऐसे लोग थे जिन जिन जिनको आपके माध्यम से राशन कार्ड नया प्राप्त कराया गया हो?
सर कम से कम ने हमने अपने कार्यकाल में जो है कम से कम एक सौ सैंतालीस अड़तालीस कार्ड हमने बनवाया है।
अच्छा, इस चार साल के कार्यकाल में।
जी। चार साल काल में।
बात करेंगे विधवा, वृद्धा या दिव्यांग पेंशन की बात करेंगे, कितने लोगों को प्राप्त हो पाई है जिनके
कम से कम सर जो है विधवा हमारे ख्याल चौबीस पच्चीस है ना रोहित? चौबीस पच्चीस विधवा है, वृद्धा कम से कम ना तो अड़तीस या चालीस विधवा पेंशन, वो वृद्धा पेंशन है।
अच्छा, कोई दिव्यांग भी हैं यहाँ पे?
दिव्यांग भी है सर, उसका भी चार पाँच, श्यामदत्त, राम प्रकाश और चार लोग हैं, चार लोग।
चार लोग हैं, चारों को पेंशन जो है आ, मिल रही है।
जी। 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 और साइकिल वगैरह भी जो ब्लाक से मिलती है जो है शोभा सिंह ने उसको भी हमने दिलवाया था।
अच्छा। अच्छा, उनको साइकिल मिला है सरकार की तरफ से।
तीन चार जो थे, तीन चार साइकिलें उसको भी दिलवाया। जी। जी।
हम बात करेंगे सफाई कर्मी की।
पहली चीज़ तो बताइए, इस ग्राम सभा में मजरे कितने हैं?
चार मजरे हैं जी।
चार मजरे हैं। सफाई कर्मी यहाँ पे की तैनाती कितने लोगों की है?
एक एक है।
एक हैं। महिला है पुरुष?
पुरुष हैं जी।
पुरुष हैं। बराबर आते हैं वो सब?
बराबर आते हैं स्कूल पे तो डेली आते हैं गांव में तो भाई हफ्ता में एक दिन तो आते ही हैं जी।
अच्छा। अच्छा, जो चार साल का आपका कार्यकाल रहा, जो भी आप विकास किए हैं, निर्माण किए हैं इस ग्राम सभा में, एक साल का बहुत छोटा शेष कार्य साल कार्य काल आपका बचा है, क्या सोच रहे हैं आपके अपने ग्राम सभा के लिए?
जी।
कौन सा ऐसा विकास के आयाम खड़े करेंगे अभी? क्या काम अभी ऐसा बचा हुआ है?
सर जो काम बचे हुए हैं अगर जब अभी तो बहरहाल खाता भी नहीं खुला एक साल हो गया लगभग हमारे ख्याल में पैसा भी नहीं आ रहा एक साल हो गया लगभग।
हम्म।
लेकिन जब जो सोचे हैं होगा जो है
अच्छा, इस ग्राम सभा में बारात घर है?
बारात घर नहीं है इस गाँव में
बारात घर, पंचायत भवन,
पंचायत भवन भी नहीं है। जैसे पहले एक, एक गांव था अब की बार नए में अलग अलग हो गया है। पहले मणिपुरी था अभी ग्राम सभा अलग कर दी गई।
आंगनबाड़ी केंद्र है?
आंगनबाड़ी केंद्र है सर जी।
है। अच्छा, चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये थे हमारे साथ मौजूद ग्राम सभा साल्हेपुर के प्रधान पति और प्रतिनिधि के तौर पर भाई साहब, जो उन्होंने बताया अपने चार साल के कार्यकाल के बारे में, एक साल का जो कार्यकाल इनका बचा है, क्या ये अपने ग्राम सभा में विकास के आयाम खड़े किए गए हैं, सारी जानकारी दे चुके हैं भाई साहब, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोगों से इसे रिक्वेस्ट है, इसे ढेर सारी न्यूज़ वीडियो देखने के लिए हमारे फेसबुक पेज को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।